साथ्यों, कॉंग्रेस ने आदिवासी समाज के योगदान को कभी भी स्विकार नहीं किया भगवान, बिर्षा, मुंडा के जन्म दिवस को राष्टिय, जनजातिय, गवराव दिवस के रूप में गोशीत करने का सवभाग्य भी बीजेपी की सरकार को मिला है साथ्यों, कमाल देखिए, आजादी के अनेग दसक तक, कॉंग्रेस के एकी परिवार ने सीधे या रिमोट कंट्रोल से सरकार चलाई है इसी परिवार ने देश में आपातकाल इमर्जन्सी लगाई थी कॉंग्रेस ने देश भर में लोगतांत्री सरकारों को जब मर जी तब उसे पत्ते की महल की तरह गिरा देते थी कॉंग्रेस ने अपने हिसाब से इतियास को तोड़ा, मरोड़ा और मर्जी मुझब लिखवाया और खुद का ही महिमा मंदन करवाया कॉंग्रेस की माने तो तब लोगतंत्र ठीक चल रहा था, फलपूल रहा था, ऐसे वो मार रहे गपे लेकिन जैसे ही गरीब घर का बेटा प्रधान मंत्री बना, तो कॉंग्रेस अफ़ा फैलाने लगी कि मोदी आया है, संविधान और लोगतंत्र पे खत्रा हो जाएगा ये कॉंग्रेस वाले हैं, आपको पता नहीं है, ये बाबा साब का संविधान है न, उसके कारण तो मोदी यहाँ पहुँचा है अब तो कॉंग्रेस का साही परिवार धमकी दे रहा है, मोदी तीसरी बार प्रधान मंत्री बना, तो देश में आग लग जाएगी ये चौदा में भी बोलते थे, कभी आग लगी क्या? ये उननीस में भी बोलते थे, कभी आग लगी क्या? ये राम मंदिर के लिए भी बोलते थे, कभी आग लगी क्या? ये तिन सो सत्तर के लिए भी बोलते थे, आग लगी क्या? बस देश को डराओ, गबराओ, भ्रम पहलाओ बाई और बेहनो आग देश में नहीं लगी आग जलन उनके दिलों में लगी है यह जलन उनके दिल और दिमाग में ऐसे भरी पड़ी है कि वो उनको अंदर से अंदर से जलाती जा रही है और यह जलन भी मोधी के कारण नहीं है यह जलन 140 करोर देश सवासियों का मोधी के प्रती प्रेम के कारण है वो यह प्रेम भी सहन नहीं कर पा रहे है भाईयों बैनों यह लोग 10 साल से सक्ता से बाहर है दो साल में ऐसे छट पटा रहे है जैसे उनका सब कुछ लूट गया उनकी भावी पीडियों का ही जैसे लूट गया और कॉंगरेस वाले अगर यही कारण नहीं करते रहेंगे न उनका तोर तरीका यही रहेगा तो यह जलन उनको इतनी जला देगी कि देश आगे कभी मोका देने को तयार नहीं होगा और इसका कारण साफ है आप दुनिया की स्थिती देख रहे हैं युद्ध हो अराजक्ता हो अनिस्चत्ता की स्थिती चारों तरफ एक दुंबला वातावन बन गया है आशंका का बातावन बन गया है हर कोई भाई के साए में दुनिया में रह रहा है कब क्या होगा कौन सी मुसी बताएगी दुनिया थरचर कांप रही है ऐसी दुनिया के लिए एक मजबूत और शक्तिशाली भारत बहुत जरूरी है भारत आज और अधिक मजबूत होना चाहिए और नहीं होना चाहिए आज भाजब और भारत भाजब भारत की सेवा में इतलिए लगा है क्योंकि भारत मजबूत बने भारत से जक्त बने अब मुझे बताएए ये काम क्या एक अस्थीर कमजोर ब्रस्ट स्वारती नेताओं का इंडी कट बंदन मजबूती का काम कर सकता है क्या देश को मजबूत बना सकता है क्या अरे जो पार्टी खुद को मजबूत नहीं बना सकती कि वो देश को क्या मजबूत बनाएगे आप मुझे बताएगे भाईयों भारत कौन बना सकता है कि मैंने इतने सारे सवाल पूचे मैं सोच रहा था आप लोग सही जवाब देंगे लेकिन आप ने तो हर बार गलत जवाब दे दिया कि यह मोधी नहीं यह आपका एक वोट कर सकता है आपका वोट कर सकता है कि यह मोधी यह आपका वोट कर सकता है कि यह मोधी यह आपका वोट कर सकता है